इस वीडियो में दिखाई जाने वाले सभी पाकर काल्पनिक हैं, इसका किसी भी जाती धर्म या किसी भी सम्मूफ से सम्मधित कोई भी रिलिजनेशेट नहीं है, अगर यह किसी से सम्मधित पाया जाता है तो अब अस एक संयोग मात्र होगा, यह वीडियो एडूकेशन नहीं जा रहा है इसे दिल पर ना ले और नहीं इसे किसी के साथ आप किसी भी प्रकार का गलत वेवार करें, धन्यवाद झाल किसी साठव सीपोर यह इसे किसी से सम्मधित पिलिजनेश बन्रme बन्र सकते हैं, और नहीं है, अगर रहा है किसी से सम्मधित इस किसी कि भी है Aqui कि बंगए पर चलACE मिलिऑ एली तो members खोंटेशन, खो ही वेजल community, अतर हैं भी झाल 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 नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कट्पूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी box office collection कितना था इसमें कौन-कौन से lead role आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके blockbuster सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा continue जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को like कर दीजेगा दोस्तों के साथ share भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारते हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राध दिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूरर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है, इसको राइटिंग जो है असिम अरोडा ने किया है, पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है, कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिच फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्शे कुमार इसमें S.I. अर्धन सेटी के रूप में है और दिवय वक्सी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते ह जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी जादा महत्पूर्ण है हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा उतली मुवी के बारे में इसका कोष्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डॉल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉग पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे पहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से पहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक क का दीप सिखा देशमुग दुवारा निर्मित 2022 की भारते हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरुन फिल्म हैं इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारे ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तो सार्थ रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिण कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीज़ों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़यदा इसकी चर्शे हैं, क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सूचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेर किजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी जादा महत्पूर्ण है हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राई को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राई जो है वो काफी काम नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वेहत्रिन फिल्मं में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वेहत्रिन थावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी, सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू ज़रूर देखिएगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंडमेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का देप सिखा देशमुग द वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबई ग्यानिक प्राद तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म, रस्तासनन की रिमेक, इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्वे भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे। इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है, इसको राइटिंग जो है असिम अरोडा ने किया है, पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है, कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिच फिल्म है। बात करें इस फिल्म में, तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा, और आप इसे जब देखोगे, तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है। एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है, और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है। तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है। लोगों के साथ शेयर किजेगा, ताकि आपके राय जो है, वो काफी काफी नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मुवी के बारे में। इसका कोश्ट प्राइस कितना था, इसने कितनी कमाई की थी, बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था, इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे, और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी, और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से बहत्रिन सावित हुई, तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी, सारी बाते बताने बाले हैं, तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा, और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं, तो वीडियो को लाइक कर दिजेगा, दो सिखा देशमुख दुवारा निर्मित, 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबई ग्यानिक प्राद तिलर फिल्म है, और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली, एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है, इस फिल्म को लेकेर, चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे, इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है, इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है, पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है, कहान चीजों को दिखाया जाएगा, और आप इसे जब देखोगे, तो बहत्रिन कामकारों को करने के लिए, एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है, एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है, और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है, इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है, पसंद भी किया जा रहा है, और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं, क्रेज हैं, तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, जरूर बताईएगा, और आप आपके राय जो हैं, वो काफी ज़्यादा महत्पूर्ण है, हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाहते हैं, तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा, लोगों के साथ सेर कीजेगा, ताकि आपके राय जो हैं, वो काफी का नमस्का से लेड डोल आपको दिखेंगे, और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉग पस्टर सावित हुई थी, और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई, तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी, सारी बाते बता आने बाले हैं, तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा, और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं, तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा, दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा, तो दोस्तों कट पुतरी, रंजीत M. तिवारी द्वारा, निर्देश पहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली, एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म हैं, इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म, रस्तासनन की रिमेक, इसमें रकूल पृत सिंग है, और जोसिका, लेकेयर, चंदर च रन्जित M. तिवारी ने किया है, इस डा retrouबाना थिका, पठघ कता के कहाणी तो सार्त रिवेदी ने किया है, कहाणी इसका राम कुमार की है, और रतनान सन ये अधारिच फिल्म है, बात करें इस फिल्म में, तो इस फिल्म में दिखाई जाएगा आपको बहत्रिन एक्टर संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्जन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रख्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी का नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने व होई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिर्यू जरूर देखिएगा और अगर आप अक्षे कुम जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग दुवारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राध तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइ कहानित उसार्त रिवेदी नहीं किया है कहानी इसका रामकुमार की है और रतनानसन यह अधारिज फिल्म हैं बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ बहत्रिन चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिन कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो है वो काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डॉल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉग प देखिएगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुत्री रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहत वासु भंगनान में दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म हैं इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्व भूमिका में लक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोड़ा ने किया है पठकता की कहानी तुसार तृवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नानसन ये अधा काम कारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीज़ों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्जन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते ह जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी जादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा कुतली मुवी के बारे में इसका कोष्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड ड्रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉग पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सब जरूर देखिएगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंडमेंट के तहत वासु भं अगदारों में दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूर्ण फिल्म हैं इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिंग और सर से कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नान सन यह अधारिज फिल्म है बात करें इस फिल्म म काम कारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे खुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काई नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वगत करते हैं हमारे यूट्यूब दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस कलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार की सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी, सारी बाते बताने बाले हैं तो विडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारते हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राध तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है, इसको राइटिंग जो है असिम अरोडा ने किया है, पठकता की कहानी तुसार्थ रिवेदी ने किया है, कहानी इसका राम कुमार की है और रतनान सन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जायगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जायगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है इक्षे-कुमार इसमें S.I. अर्दन-70 के रूप में है और दिव्यवक्ति के रूप में भी काफी अच्छा रख्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जयदा महत्पूरल और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं, क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सूचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी ज़्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी का नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोष्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डॉल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉग पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो विडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंडमेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारते हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राध दिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देसित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देसन रंजित एम तिवारी ने किया है, इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है, पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है, कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिच फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें SI अजन सेट्पि के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी ऩी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों इह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूल और हित सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं, क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी ज़्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी का नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोष्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो विडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंडमेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुक द्वारा निर्वित 2022 की भारते हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद दिलर फिल्म है और यह फिल्म 72 करदारों में दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरुन फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में अक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नान सन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिण कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें SI अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रखक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आ आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुत्री रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंडमेंट के तहत वासु पहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरुन फिल्म हैं इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंघ और जोसिका लेकेर चंद्रचूर सिंघ और सरगुन महता के साथ मुक्य भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे। इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है। इसको राइटिंग जो है असिम अरोडा ने किया है। पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है। कहाणी इसका राम कुमार की है और रत नान सन ये अधारिज फिल्म है, बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखो के तो 72 बत्रिन कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में हैं और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं कि इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर किजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी का नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस कलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉ इंटिर्यू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुत्री रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंडमेंट के तह जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूर्ण फिल्म हैं इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक् कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजीत एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्थ रिवेदी ने किया है कहानी इसका रामकुमार की है और रत्नान सन यह अधारिज फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अरधन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो है वो काफी जादा महत्पूर्ण है हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी का नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस कलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म य वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंट्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुक थे मेडर मेर्मित दोहचार वाइस की भार्ते हंडी भासा की नुबई गानिक प्राध तृलर फिल्म है और ये फिल्म, बहत्रिन इनकर दारों सेयरों में दिखाई जाने वाली एक बहत्र्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्दे के कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नानसन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब दे के रूप में हैं और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ शेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी का नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपुतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस के लेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डॉल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉग पश्टर सावित हुई थी और अक्ष से खुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कटपुत्री रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग दुवारा निर्वित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबईग्यानिक प्राद तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्चे भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनान सन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखो के तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें SI अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्सी के रूप में भी काफी अच्छा रख्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज है तो आप इसके बारे में क्या सुचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वह काफी जादा महत्पूर्ण है हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से बहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी, सारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा, दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुत्री रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंट्मेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का देप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की प्रकदारों में दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदरचूर सिंग और सर इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्थ रिवेदी ने किया है कहानी इसका रामकुमार की है और रत्नानसन ये अधारिज फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे खुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रख्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी का नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्ट सावित हुई थी और अक्षे कुमार की सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी, सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं, तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ शेर भी जरूर कर दीजेगा. तदोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का देप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद दिलर फिल इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजीत एम तिवारी ने किया है इसको कहानित उसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नानसन यह अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखो के तो बहत्रिण कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्जन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काई नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस कलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक्पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो विडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंडमेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारते हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राध तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है, इसको राइटिंग जो है असिम अरोडा ने किया है, पठकता के कहानी तुसार्थ रिवेदी ने किया है, कहानी इसका राम कुमार की है और रतनान सन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्चे खुमार इसमें साई अरदन सेटी के रूप में है और दिवय वक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते ह जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी जादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा कुतली मुवी के बारे में इसका कोष्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड ड्रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉकपस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिर्यू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक क का दीप सिखा देशमुख दुवारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद तिलर फिल्म है और यह फिल्म 72 किरदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्तरिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरुन फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है, इसको राइटिंग जो है असिम अरोडा ने किया है, पठकता के कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है, कहानी इसका राम कुमार की है और रतनान सन ये अधारिच फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें एसा अर्दन सैटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्तर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो है वो काफी जादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी का नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोष्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से बहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैन्स हैं तो वीडियो को लाइक कर दिजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुत्री रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानि पराद तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन की्रदारों में दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरून फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में अक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है, इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है, पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है, कहानी इसका राम कुमार की है और रतनान सन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिण कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें SI अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूल और हिट सावित हुई है इसे के साथ इस फिल्म को काफी जज़ादा देखा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़ादा इसकी चर्चे हैं ट्रेध हैं तो आप इसके बारे में क्या सूचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वह काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड ड्रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉग पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत् कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुत्री रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंडमेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारत्य हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प् दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के सा दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नान सन यह अधारिच फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें SI अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचत पृपतमरों दोस्तों आज की इस वडियो में हम बात करने वाले हैं कट्पृतली आइए इसका cost price कितना था इसने कितनी कमाई की थी box office collection कितना था इसमें कौन-कौन से lead role आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके blockbuster सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से पहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबई ग्यानिक प्राद दिलर फिल्म है और यह फिल्म 72 करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुरुन फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल प्रित सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नानसन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिण कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूल और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है फसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सूचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राई भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राई जो हैं वो काफी ज्यादा महतपूर्ण है हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राई को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राई जो है वो काफी काम नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड ड्रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो विडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राध दिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देसित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देसन रंजित एम तिवारी ने किया है, इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है, पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है, कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिच फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते ह जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी जादा महत्पूर्ण है हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से बहत्रिन स तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट की मनुबाइ गानिक प्राद्थिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन किरदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूरुन इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल प्रित सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में अक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता के कहानी तुसार्थ रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों, यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है। इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है, पसंद भी किया दा रहा है। और लोगों में काफी जादा इसकी चरचे हैं, गरेज हैं। तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी ज्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आ आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड ड्रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक प देखिएगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग दुवारा निर्वित 2022 की भारते हिंदी भासा की मनुबईग्यानिक प्राध तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूर इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइ आनितुशार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका रामकुमार की है और रत्नानसन यह अधारिष फिल्म है बात करें इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको बहत्रण एक्टर के साथ बहत्रण चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रण कामका करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे खुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ share कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काँ नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे YouTube चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो विडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुत्री रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंडमेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राध दिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देसित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंदरचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देसन रंजित एम तिवारी ने किया है, इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है, पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है, कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिच फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखो के तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें SI अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों ये फिल्म काफी जादा महतपूरण और हिट्ट सावित हुई हैं, इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है, पसंद भी किया दा रहा है, और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चें हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो है वो काफी जादा महतपूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अ इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे बहत्रिन फिल्म में से एक फ पैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का देप सिखा दे दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के सा दिखेंगे इसका निर्देशन रंजीत एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्थ रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नान सन यह अधारिज फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इससे जब देखो के तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें SI अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्ति के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते ह जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी जादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा कोष्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओफिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉकपस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से पहत्रिन फावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिर्यू PM जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दिजेगा दोस्तों के साथ से वारेनरेवित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबई गानिक प्राद तिलर फिल्म है और यह फिल्म 72 करदारों में दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूरण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्दे सीथ 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल प्रित सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्रभूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा न किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नानसन यह अधारिच फिल्म है KinET कि बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाये जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ अरधन सेटी के रूप में है और दिवयवक्सी के रूप में वी काफी एच्छा राक्टर हुआ है तो दोस्तों इह फिल्म काफी ज्यादा महत्पूल और हिट सावित हुई है इसी के साह 60 ऋन्हीं को पसंत भी किया धा और लोगों में काफी ज्यादा इसकी है ん तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो है वो काफी जादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी का नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत M. तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहट वासु भंगनानी, जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्वित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबई ग्यानिक प्राद तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक पहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका, लेकेयर, चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजीत एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नान सन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिण कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें ऐसा अर्धन सेटी के रूप में है और दिव्य वक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं, क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताइएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेर किज़ेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी जादा महत्पूर्ण है हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राई को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेर कीजेगा ताकि आपके राई जो है वो काफी काम नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिर्यू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तदोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद तिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर च तरगुन महता के साथ मुक्व भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्थ रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नान यह अधारिश फिल्म है मोगा बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया साथ में सब्खाया जाएगा और सब्सक्राइब काम कारों एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाए गयी है एक्षे कुमार इसमें इसा अर्दन mother के तो दोस्तों कि ये फिल्म काफी जाद महत्वर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इसको अपीजादा देखा यह पसंद भी किया दा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चरचे है तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी जादा महत्पूर्ण है हमारे लिए भी और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी का नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे मे इसका कोष्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फ फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुत्री रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का देप सिखा द दिखाई दाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में रक्षे खुमार दिखेंग इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नान सन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिण कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एकषे कुमार इसमें एसाई अर्धन सेटी के रूप में है और दिवयवक्सी के रूप में। भी काफी इच्छा रब्लक्तर हुआ है। तो दोस्तो एक फिल्म काफी जादा महत्तूल और हिट साविथ हुई है। इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज है तो आप इसकी बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने रście जरूर हमारे साथ शेयर किजेगा ताकि जरूर बताईएगा लोगों के साथ शेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी का नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कट्पुतली मुवी के बारे में इसका अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखिएगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस ह तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंडमेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का देप सिखा देशमुग द तो वार एनर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबई ग्यानिक प्राध तिलर फिल्म है और यह फिल्म, बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूरून फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाने जाएगा आपको तो बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिण कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्छे कुमार इसमें ऐसा अर्दन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी अच्छा रक्तर हुआ है तो दोस्तों ये फिल्म काफी जादा महत्पून और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है फसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं, क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राई भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राई जो हैं वो काफी ज़्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राई को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राई जो है वो काफी का नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोष्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस के लेक्सन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पस्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे वहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से वहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो विडियो को पूरा कंट्रियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंटमेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुक द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राद दिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पुर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस् इसमें रकूल प्रित सिंग है और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में रक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारे ने किया है इसको राइटिंग जो है वह असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानित 256 रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत नानसन यह अधारिच फिल्म हैं बात करें इस फिल्म में संदिद काफी अच्छी चीज़ों में दिखाई गई है एक्षे कुमार इसमें एसा अर्जन सेटी के रूप में है और दिव्यवक्षी के रूप में भी काफी एच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों यह फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूल और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है फसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं, क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो हैं वो काफी ज़्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए और उन सभी लोगों के लिए जो की इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी का नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मूवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड डोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब्लॉक पश्टर सावित हुई थी और अक्षे कुमार के सबसे बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म यह किस प्रकार से बहत्रिन सावित हुई तो आपको इस वीडियो में हम सारी जानकारी सारी बाते बताने बाले हैं तो विडियो को पूरा कंटिरियू जरूर देखेगा और अगर आप अक्षे कुमार के फैंस हैं तो विडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेंडमेंट के तहट वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारतिय हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक प्राध दिलर फिल्म है और यह फिल्म बहत्रिन करदारों में दिखाई जाने वाली एक बहत्रिन एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्पूर्ण फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देशित 2018 में तमिल फिल्म रस्ता सनन की रिमेक इसमें रकूल पृत सिंग है और जोसिका लेकेयर चंदर चूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्षे भूमिका में रक्षे खुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तुसार्त रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रत्नान सन ये अधारिच फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाया जाएगा आपको 72 एक्टर के साथ 72 चीजों को दिखाया जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो 72 कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षेकउमार इसमें S.I. अर्धन स्यटी गे रूप में है और दिवयबक्सी के रूप में भी काफी अच्छा रक्टर हुआ है तो दोस्तों ये फिल्म काफी ज़्यादा महत्पूल और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी ज़्यादा देखा जा रहा है पसंद भी किया जा जा रहा है और लोगों में काफी ज़्यादा इसकी चर्चे हैं, क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बताईएगा और आप अपने राय भी जरूर हमारे साथ सेयर कीजेगा ताकि हम आपके राय जो है वो काफी ज़्यादा महत्पूर्ण है हमारे लिए दी और उन सभी लोगों के लिए जो कि इस फिल्म को देखना चाते हैं तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ सेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वो काफी काफी नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कटपूतली मुवी के बारे में इसका कोश्ट प्राइस कितना था इसने कितनी कमाई की थी बॉक्स ओपिस केलेक्शन कितना था इसमें कौन-कौन से लेड रोल आपको दिखेंगे और किस तरीके से यह कमाई करके ब् घताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा कांट्यरियू जरूर देखिएगा और अगर आप अक्षे-कुमार के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक कर दिजेगा दोस्तों के साथ सेर भी जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों कट पुतरी रंजीत एम तिवारी द्वारा निर्देशित और पूजा एंटरेटेन्मेंट के तहत वासु भंगनानी जेकी भंगनानी और दीपी का दीप सिखा देशमुग द्वारा निर्मित 2022 की भारते हिंदी भासा की मनुबैग्यानिक और यह फिल्म Enjoy 17 के दिखाई जाने वाली एक एक्टर के साथ दिखाई जाने वाली महत्तपुरुन फिल्म है इस फिल्म को लिखित और निर्देसित 2018 में तमील फिल्मं रस्तासनन की रिमेक इसमें रकूल प्रिट सिंग और जोसिका लेकेयर चंद्रचूर सिंग और सरगून महता के साथ मुक्प भूमिका में अक्षे कुमार दिखेंगे इसका निर्देशन रंजित एम तिवारी ने किया है इसको राइटिंग जो है वो असिम अरोडा ने किया है पठकता की कहानी तो उसार्थ रिवेदी ने किया है कहानी इसका राम कुमार की है और रतनानसन ये अधारिश फिल्म है बात करें इस फिल्म में तो इस फिल्म में दिखाय जाएगा आपको बहत्रिण एक्टर के साथ बहत्रिण चीजों को दिखाय जाएगा और आप इसे जब देखोगे तो बहत्रिण कामकारों को करने के लिए एक संदिद काफी अच्छी चीजों में दिखाई गई है एक्षे क तो दोस्तों यह फिल्म काफी जादा महत्पूर्ण और हिट सावित हुई है इसी के साथ इस फिल्म को काफी जादा देखा जा रहा है पसंद भी किया जा रहा है और लोगों में काफी जादा इसकी चर्चे हैं क्रेज हैं तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं जरूर बता तो आप अपने राय को जरूर बताईएगा लोगों के साथ शेयर कीजेगा ताकि आपके राय जो है वह काफी का